नमस्कार, बहुत स्वागत है आप सबका। देख रहे हैं अपना बेहद खास कार्यक्रम jyotish zara hatke का एस्ट्रो एक्सपेरिमेंट। कच्चे दूध का सौंदर्य कनेक्शन, शुक्र का कच्चा दूध कनेक्शन, कच्चे दूध का शुक्र कनेक्शन, कुछ भी कह लीजिए। आज कहानी और बात शुक्र की। मित्रों, इससे पहले कि मैं आपको प्रयोग बताऊं, थोड़ा सा ज्योतिषीय परिचर्चा कर लेता हूं अपने उन दर्शकों के लिए जो ज्योतिष विज्ञान में रुचि रखते हैं। और इस परिचर्चा को अगर आप सुन लेते हैं दो तीन मिनट, तो फायदा ये होगा कि लॉजिक समझ जाएंगे और उपाय अर्थात प्रयोग एक्सपेरिमेंट करने में आपको आसानी होगी, जिससे आपका विश्वास बढ़ेगा और लाभ का जो संयोग है वो कई गुना बढ़ जाएगा। फायदा हंड्रेड परसेंट की तरफ इशारा करेगा। मित्रों, मूल सिद्धांत समझने की आवश्यकता है, मूल सिद्धांत समझने की आवश्यकता है। आपके लिए इस तत्व को समझने की आवश्यकता है। शुक्र श्वेत रंग, स्त्री संज्ञक, स्त्री कारक, दैत्य गुरु, महाशक्तिशाली, भोग विलास, वैभव, प्रसिद्धि, सुख, आराम, शौक आदि का कारक होता है। शुक्र वीर्य का कारक है, रसायन का कारक है, तरलता का कारक है और भोग का कारक है। आप पुरुष के अंदर की पौरुष शक्ति का कारक है। अगर आपके जन्मांक में शुक्र की स्थिति अच्छी है तो पृथ्वी पलट जाए लेकिन दाम्पत्य जीवन चल जाता है। स्त्री के जन्मांक में शुक्र की स्थिति अच्छी है तो वह बिल्कुल रानी की तरह राज करती है। इस शुक्र का संबंध गुप्त मंगल से होता हुआ कच्चे दूध तक जाता है। कच्चे दूध में घृत की मात्रा गुप्त रूप से रहने के कारण, मतलब दूध में कच्चा है पक्का है उसका तो मैं भी बात बताऊंगा, यह मंगल से भी कनेक्ट हो जाता। और जहां शुक्र है मंगल तो उसमें छुपा है, ये याद रखिए आप। एक के बाद दो, सात के बाद आठ, एक जगह मंगल के बाद शुक्र तो दूसरी जगह शुक्र के बाद मंगल, दोनों जगह देख लीजिए, ये लॉजिक कहीं नहीं मिलेगा आपको। ये आंख हमारी देखी है तो आपको इसका लॉजिक समझा दिया। देखो दोनों कनेक्टेड है, तात्कालिक मित्रता है, तात्कालिक मित्रता है, बिल्कुल पड़ोसी, कुछ भी चीख चिल्लाहट होगी पड़ोसी सबसे पहले आएगा। अब रिश्ता अच्छा होगा तो आएगा, झगड़ा किए होंगे तब थोड़ी ना आएगा। तो दोनों इसमें छुपे हैं। सौंदर्य वो जो जिसका आकर्षण हो, और आकर्षण सौंदर्य में तभी होगा जब उसके साथ मंगल कहीं ना कहीं संबंध बना रहा होगा। अगर आपकी कुंडली में शुक्र मंगल में संबंध है तो ये स्वतः आकर्षण पैदा कर देता है, चाहे जैसा दिखे आदमी, लेकिन आकर्षण भयानक रहेगा। बहुत बार लोग सोचते हैं कि मतलब अगर हम ध्यान दें कि बहुत लोग बहुत ज़्यादा देखने में सौंदर्यशाली नहीं होते, लेकिन आकर्षण अथाह होता है। वहाँ मंगल का कनेक्शन रहेगा, कंफर्म देख लीजिएगा, किसी की भी कुंडली उठा लीजिए आप। तो ये चीज़ें बड़ी गहरी होती हैं, इनको बस समझने की देरी है। अगर आपने समझ लिया है तो बस सोच लीजिए आप, फिर आप सोच लीजिए। आज जो हम प्रयोग बताएंगे इसे आप 11 दिन लगातार करिएगा। किसी भी दिन से आरंभ किया जा सकता है, लेकिन पूर्णिमा के आसपास करेंगे तो फल बढ़ जाएगा। प्रयोग को करने के लिए आपको दो शर्तों से होके गुजरना पड़ेगा। कोई पत्थर ना पहने हो, सगाई की अंगूठी छोड़कर, और अंडा तक आपको त्यागना पड़ेगा। सबसे पहले तो पूर्णतः सात्विक शाकाहारी होना होगा, फिर हमारे उपाय आपको असर करेंगे। ये सबसे बड़ी शर्त है, इसमें कोई हम सुनवाई नहीं करना चाहते। आप हजार शास्त्र उठाकर देख लीजिएगा, मांस से किस तरह से आपका जीवन, व्यक्तित्व, भाग्य प्रभावित होता है, और उसका योग होता है तो आदमी खाता है, प्रभाव में आता है और बर्बाद होता है। एनीवेज, लॉजिक अपनी जगह है। एक कटोरी में 3 चम्मच, मात्रा ध्यान दीजिएगा, 3 चम्मच कच्चा दूध ले लीजिए। भैंस का मजबूरी में, गाय का मिल जाए सोने पे सुहागा, गाय भैंस दोनों ना मिले तो पैकेट वाला जो मिल जाए वो आप ले आइए। 3 चम्मच कच्चा दूध एक कटोरी में निकाल लीजिए।
और उसके बाद दाहिने हाथ की लिटिल फिंगर से 108 बार ऐसे चलाइए, क्लॉकवाइज 108 बार। और इसी दौरान ओम शुम शुक्राय नमः, क्या बोलेंगे? ओम शुम शुक्राय नमः का जाप कर लीजिए। जाप करने के बाद इस दूध को थोड़ा सा अपनी हथेली पर गिराइए, दोनों हाथों में रब करिए और अपने चेहरे पर लगा लीजिए, हाथों में लगा लीजिए। जैसे हम फेस वॉश वगैरह लगाते हैं हल्का सा, ऐसे अपने फेस पर लगा लीजिए आप। लगाने के उपरांत जो थोड़ा बहुत बचेगा, एक दो चम्मच, इसे ले जाकर बाहर घर के किसी हरे पौधे या पेड़ के नीचे डाल दीजिए। घर के बाहर ही करना है, घर के किचन गार्डन के गमलों में नहीं डालना है, घर के बाहर किसी भी नीचे बचे हुए पार्ट को डाल दीजिए। 11 दिन लगातार करिए और फिर रिजल्ट कमेंट बॉक्स में बताइए। प्रातः जितनी जल्दी करेंगे सूर्योदय के बाद लाभ उतना ज़्यादा होगा। 11 दिन लगातार करना है, मासिक धर्म के दौरान भी करना है, कोई समस्या नहीं है। नहाने के बाद करेंगे तो लाभ ज़्यादा होगा, क्योंकि एक तरह से आप पवित्रीकरण में आ चुके होंगे। इसे करिए, हमारी शुभकामनाएं हैं आप सबके जीवन में सौंदर्य प्लस आकर्षण ऐसे ही बना रहे, हर कोई आपसे आकर्षित हो, आपके अंदर सकारात्मक ऊर्जा का प्रवाह हो। हम इसके लिए ईश्वर से प्रार्थना करते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया। नमस्कार। श्री कृष्णा, श्री राधे।